आप सबको बसंत पंचमी और गणतंत्र दिवस दोनों ही एक ही दिन में है, उसका शुभकामनाएं देते हैं। और आज एक और फूड रिव्यू लेके आ गए हैं। आज बहुत ही ख़ास दिन है, आज गणतंत्र दिवस है और साथ ही साथ बसंत पंचमी है, तो आज हम जलेबी खाएंगे। ठीक है, जलेबी खा के रिव्यू करेंगे कि मेरा शुगर लेवल कितना आता है। और आप सबको मालूम है जलेबी बिल्कुल भी हेल्दी फूड नहीं है, लेकिन हम सबको जलेबी खाना पसंद है और मुझे भी जलेबी खाना बहुत पसंद है। तो आज मैंने 200 ग्राम जलेबी लिया है। ठीक है, 200 ग्राम जलेबी खा के मैं देखूंगा कि मेरा शुगर लेवल बढ़ता है या नहीं बढ़ता है। सबसे पहले एक ब्लड टेस्ट करेंगे। पहले आपको एक बार टाइम दिखा देते हैं। जो अभी टाइम हो रहा है वो है सात बज के आठ मिनट। ठीक है, सात बज के आठ मिनट। मैंने तकरीबन एक घंटा पहले ही आज पकौड़ा और चाय पिया था, दो कप चाय पिया था और पकौड़ा खाया था। किस चीज़ का पकौड़ा? पनीर पकौड़ा था और मिक्स्ड पकौड़ा था, आलू प्याज गोभी। काफ़ी पकौड़ा खाया मैंने, दो तीन सौ ग्राम तो पकौड़ा खाया होगा। साथ ही साथ दो कप चाय भी पिया है। फिलहाल एक ही घंटा हुआ है। ठीक है, तो अभी जो मैं अपनी ब्लड शुगर चेक करूंगा, ये एक घंटे बाद पकोड़ा खाने के बाद और दो कप चाय पीने के बाद मेरा ब्लड शुगर होगा। देखते हैं कि मेरा शुगर लेवल बढ़ता है नहीं बढ़ता है, कितना शुगर लेवल आता है। और ये मेरा रैंडम ब्लड शुगर आप कह सकते हैं, एक घंटे बाद मेरा ब्लड शुगर है। और मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ, ना एलोपैथिक और ना आयुर्वेदिक। ठीक है, ये जो भी रीडिंग आएगा बिना किसी दवाई के आएगा। और एक ही घंटा हुआ है मुझे पकौड़ा खाए हुए, दो तीन सौ ग्राम पकौड़ा खाया मैंने, बिल्कुल भी मेजर नहीं किया। और दो कप चाय पिया था, क्योंकि पकौड़ा मैंने बाहर खाया था, तो दो तीन सौ ग्राम पकौड़ा तो बिल्कुल खाया होगा। और ये देखिए ग्लूकोमीटर बिल्कुल रेडी है। पकौड़ा खाए हुए मुझे सिर्फ और सिर्फ एक ही घंटा हुआ है। तो आइए चेक करके देखते हैं मेरा शुगर लेवल कितना आता है। ठीक है, और ये काउंटडाउन शुरू, ये देख लीजिए। तो आप देखिए 123 आया है, 123 आया है। ये मेरा रैंडम ब्लड शुगर है। एक घंटे बाद मैंने आज पकौड़ा खाया है। काफ़ी लोगों ने फरमाइश किया था कि सर एक घंटे बाद भी आप शुगर लेवल चेक करके दिखाए, तो आज मैंने एक घंटे बाद शुगर लेवल चेक करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए 123 है। ठीक है, ये आप इसको रैंडम ब्लड शुगर कह सकते हैं, लेकिन एक घंटे बाद खाना खाने के बाद। तो पकौड़ा खाने के बाद भी मेरा शुगर लेवल नहीं बढ़ा है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे कि क्यों नहीं बढ़ा है। ठीक है, फिलहाल तो मैं जलेबी खाऊंगा और 200 ग्राम जलेबी है, और इस 200 ग्राम जलेबी खा के दो घंटे बाद मैं शुगर लेवल चेक करूंगा और देखूंगा कि मेरा शुगर लेवल इससे बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है। ये बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है और मैं आप लोग को वार्न कर रहा हूँ, डायबिटीज़ के मरीज़ अगर इतना जलेबी खाएंगे तो आपकी शुगर लेवल निश्चित रूप से बढ़ेगा। तो अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप 50 ग्राम से ज़्यादा ना खाएं, नहीं तो आपकी शुगर लेवल निश्चित रूप से बढ़ेगा। लेकिन मुझे डायबिटीज़ नहीं है, मुझे सिर्फ और सिर्फ इंसुलिन रेजिस्टेंस है।
लेकिन आज बहुत ही ख़ास दिन है, वसंत पंचमी का दिन है। और क्योंकि बहुत ही ख़ास दिन है, सिर्फ वसंत पंचमी नहीं, आज रिपब्लिक डे भी है। और इसी खुशी में आज हम भी जलेबी खाएंगे। बहुत टाइम हो गया है मुझे जलेबी खाए हुए। और आप लोग देख रहे थे कि एक महीने से मैं एक सीरीज़ चला रहा था कि कैसे खाना है, कैसा नहीं खाना है, क्या खाना है। तो मैं बहुत ही हेल्दी डाइट ले रहा था, लेकिन आज जो है मेरा चीट डे होगा, एक चीट डे भी होगा क्योंकि ख़ास दिन है। तो 200 ग्राम जलेबी खाते हैं। और ये मैं आप लोग से बात करते करते खाऊंगा ताकि आप देख सके कि मैं सही में खा रहा हूँ और आप इसका भी आनंद उठा सके। इनफैक्ट अगर आपको डायबिटीज़ है तो भी आप जलेबी महीने में एक आध बार तो खा ही सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो 100 ग्राम जलेबी में 65 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होता है, तो ये पूरा प्लेट में 130 ग्राम के आसपास कार्ब होगा। तो आज मेरा चीट डे है और मैंने सोचा चीट डे में सबसे बढ़िया है जलेबी खा लो। बहुत टाइम से जलेबी खाने का मन कर रहा था और ये सुनहरा मौका है मेरे लिए। मैंने कहा क्यों ना इसका फ़ायदा उठाया जाए। और दो घंटे बाद चेक करके देखूंगा कि मेरा शुगर लेवल कितना आता है। बहुत ही यम्मी है, मज़ा आ गया। diaafit diet का एक ख़ास बात है कि आप diaafit diet में जलेबी भी खा सकते हैं, लेकिन हाँ इतना जलेबी तो नहीं खा पाएंगे, लेकिन खा सकते हैं। 50 ग्राम 60 ग्राम जलेबी हम अपने पेशेंट्स को अलाउ करते हैं, हफ्ते में एक दिन बिल्कुल खा सकते हो। अगर आप क्वांटिफाई करके खाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक चीज़ क्लियर कर दूं, मैं 200 ग्राम जलेबी वैसे नहीं खाता हूँ, मैक्सिमम मैक्सिमम 100 ग्राम तक खा लेंगे। लेकिन आज क्योंकि ख़ास दिन है और साथ ही साथ मैंने सोचा कि 200 ग्राम खा के एक्सपेरिमेंट करके भी देख लेंगे कि मेरा शुगर लेवल कितना हाई जाता है। फिलहाल मुझे डायबिटीज़ नहीं है, प्री डायबिटीज़ है और इंसुलिन रेजिस्टेंस है। मज़ा आ गया भाई, बहुत ही टेस्टी है।
और आज थोड़ा ज़्यादा ही खा रहा हूँ, बस एक्सपेरिमेंट के लिए। अगर आपको डायबिटीज़ है, दवाई खाते हैं और बहुत शुगर है तो प्लीज़ इसको ट्राई मत करिए, आपकी शुगर लेवल बहुत बढ़ जाएगा। 50 ग्राम से ज़्यादा मत खाइए। अमेजिंग। देखते हैं दो घंटे बाद शुगर कितना आता है। 130 ग्राम कार्बोहाइड्रेट है इसमें। और एक घंटा पहले मैंने 200 250 ग्राम 300 ग्राम के आसपास पकौड़ा खाया था, मेजर नहीं किया था, बाहर खा के आया, दो कप चाय भी पिया था, दूध वाली शक्कर वाली। मज़ा आ गया। सबसे पहले एक बार आपको टाइम दिखा देते हैं, सात बज के सोलह मिनट, ठीक है, सात बज के सोलह मिनट। तो नौ बज के सोलह मिनट पे मैं अपनी ब्लड शुगर दोबारा से चेक करूंगा और देखूंगा कि 200 ग्राम जलेबी खा के मेरा शुगर लेवल कितना आता है। तो मैं मिलूंगा आप लोगों से एग्जैक्टली दो घंटे बाद। बहुत लोगों ने ये डिमांड किया है कि सर आप एक घंटे के बाद भी शुगर लेवल चेक करके दिखाइए। हालांकि मैं ये रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं करता हूँ, क्योंकि एक घंटे बाद जो है आपकी शुगर लेवल हमेशा थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ रहता है, लेकिन एक घंटे बाद हम कभी भी रिकमेंड नहीं करते हैं। हम हमेशा दो घंटे बाद बोलते हैं, दो घंटे बाद उसको पीपी बोलते हैं। और बाकी टाइम कभी भी आप करते हैं तो रैंडम ब्लड शुगर लेवल होता है, और सुबह उठ के करते हैं बिना किसी चीज़ खाए हुए तो उसको फास्टिंग ब्लड शुगर कहते हैं। लेकिन बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि सर आप एक घंटे के बाद भी करके दिखाइए कि आपका शुगर लेवल बढ़ता है या नहीं बढ़ता है, कितना रहता है, क्योंकि एक घंटे बाद पीक पे रहता है। तो आज 200 ग्राम जलेबी खाने के बाद मैं देखूंगा कि एक घंटे बाद मेरा शुगर लेवल कितना आता है। पहले आपको एक बार टाइम दिखा देते हैं। टाइम जो हो रहा है आठ बज के सोलह मिनट, ठीक है, सात बज के सोलह मिनट पे मैंने अपना जलेबी ख़त्म किया था, तो अभी आठ बज के सोलह मिनट हो रहा है, एग्जैक्टली एक घंटा हो गया है। तो अभी मैं अपना ब्लड शुगर लेवल चेक करूंगा और देखूंगा कि मेरा शुगर लेवल कितना होता है। पीक पे होता है, बहुत सारे लोग कहते हैं, ठीक है। चलिए आइए शुगर लेवल चेक करके देखते हैं कि एक घंटे बाद कितना आता है 200 ग्राम जलेबी खाने के बाद, ठीक है। तो ये ग्लूकोमीटर तैयार है, ये देख लीजिए, ठीक है। खून आ चुका है और ये काउंटडाउन शुरू।
तो आप देखिए 165, ठीक है, 165 आया है। तो जब भी आप खाना खाएंगे और ख़ास करके कार्बोहाइड्रेट लेंगे तो आपकी शुगर लेवल बढ़ेगा। एक घंटे बाद निश्चित रूप से शुगर बढ़ता है, लेकिन 165 जो है ये टाइम इन रेंज में है, 70 से लेके 180। अगर आपकी शुगर लेवल 70 से लेके 180 के बीच में रहता है तो इसको टाइम इन रेंज बोलते हैं। आप देखिए इतना खाने के बाद भी मेरी शुगर लेवल जो है सिर्फ और सिर्फ 165 आया है और 165 जो है ये बिल्कुल नॉर्मल रेंज में है, ठीक है। खाना खाने के बाद जो पीपी हम बोलते हैं वो दो घंटे बाद आपकी होता है। दो घंटे बाद आपकी शुगर लेवल अगर 140 के नीचे है तो उसको नॉर्मल बोलते हैं, लेकिन एक घंटे बाद एक हेल्दी इंसान का, एक नॉर्मल इंसान का भी शुगर लेवल 140 के ऊपर ही रहता है, ठीक है। इसीलिए हमने कहा है कि 70 से लेके 180, 70 से लेके 180 क्या होता है, टाइम इन रेंज। 70 के नीचे हाइपोग्लाइसीमिया होता है और 180 के ऊपर हाइपरग्लाइसीमिया होता है। तो एक नॉर्मल इंसान भी अगर 200 ग्राम जलेबी खाएगा और एक घंटे बाद शुगर लेवल चेक करेगा तो उसका भी शुगर लेवल जो है इसी रेंज में आएगा, ठीक है, इसी रेंज में आएगा 165 के आसपास। लेकिन अगर वो 180 के नीचे है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट किया कि एक घंटे में पीक होता है, तो ये मेरा पीक है 165 जो है ये मेरा पीक है और मैं दो घंटे बाद फिर से चेक करके देखूंगा कि ये इसके नीचे आता है या नहीं आता है, ठीक है। तो दोस्तों दो घंटा हो चुका है मुझे 200 ग्राम जलेबी खाए हुए। सबसे पहले एक बार आपको टाइम दिखा देते हैं। अभी जो टाइम हो रहा है नौ बज के उन्नीस मिनट, ठीक है, नौ बज के उन्नीस मिनट। तो एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है मुझे जलेबी खाए हुए और 200 ग्राम जलेबी मैंने आज खाया था। तो आइए शुगर लेवल चेक करते हैं। और मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ, ये जो भी रीडिंग आएगा बिना किसी दवाई के, ठीक है। और ये देखिए ग्लूकोमीटर बिल्कुल रेडी है, फटाफट से एक प्रिक करते हैं, खून आ चुका है और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देखिए मेरी शुगर लेवल जो है अभी 150 है, ठीक है, 150। एक घंटे बाद मैंने चेक किया था तो 165 था और दो घंटे बाद मैंने चेक किया तो 150, ठीक है। अभी ये 150 आने का रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि फ़िलहाल मुझे इंसुलिन रेजिस्टेंस है, प्री डायबिटीज़ है और ये जो 150 है ये प्री डायबिटिक रेंज में है, ठीक है, 150 ये प्री डायबिटिक रेंज में है। लेकिन आज मैंने एक घंटे बाद दो बार चेक किया खाना खाने के बाद, एक तो मैंने पकौड़ा खाया था और एक जलेबी खा के भी एक घंटे के बाद भी आप लोग को दिखाया था। तो जो पकौड़ा मैंने खाया था वो पनीर पकौड़ा था, पनीर में फैट होता है, प्रोटीन होता है। और जो दूसरा पकौड़ा था वो भी वेज पकौड़ा था, गोभी का पकौड़ा था, प्याज का पकौड़ा था। तो जिसकी वजह से उसको खाने के बाद एक घंटे बाद मेरी शुगर लेवल उतना नहीं बढ़ा, 123 आया था, लेकिन जलेबी खाने के बाद एक घंटे बाद एक सौ पैंसठ आया है, ठीक है। क्योंकि जलेबी में बहुत ज़्यादा कार्ब है, 200 ग्राम मैंने खाया था तो तकरीबन 130 ग्राम कार्ब है, तो उसकी वजह से मेरा शुगर लेवल काफ़ी शूट हुआ है। और दो घंटे बाद 150, ठीक है, ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा था क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैंने कार्बोहाइड्रेट खाया और क्योंकि फ़िलहाल मुझे इंसुलिन रेजिस्टेंस है, तो जिसकी वजह से मेरी शुगर लेवल 140 तक नहीं आया है, 140 के नीचे नहीं आया है, ठीक है, लेकिन वो भी बहुत जल्दी आ जाएगा। लेकिन 200 ग्राम जलेबी खाने के बाद भी मेरी sugar level time in range में है। टाइम इन रेंज क्या है? 70 से लेके 180 के बीच में है, जो कि बिल्कुल परफेक्ट है, चिंता वाली कोई बात नहीं है। धीरे धीरे करके ये भी नीचे आ जाएगा क्योंकि मैं diaafit diet फॉलो कर रहा हूँ और diaafit diet फॉलो करके आप अपनी इंसुलिन रेजिस्टेंस को ठीक कर सकते हैं, डायबिटीज़ को रिवर्स कर सकते हैं। तो diaafit diet क्या है? diaafit diet कुछ भी नहीं है, एक सिस्टम है, कॉन्सेप्ट है जिसको मैंने डेवलप किया है साढ़े पाँच साल के एक्सपीरियंस में। इसमें जो है 26% जो है वो आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है, 1.5 ग्राम से लेके 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको लेना है प्रोटीन से, और रिमेनिंग जो कैलोरीज है वो आपको लेना है हेल्दी फैट से। जब आप diaafit diet को रेगुलरली फॉलो करेंगे तब आपकी डायबिटीज़ भी रिवर्स हो जाएगी, इंसुलिन रेजिस्टेंस को भी ठीक कर सकते हैं। और धीरे धीरे करके मैं भी अपना इंसुलिन रेजिस्टेंस ठीक कर रहा हूँ और जैसे ही आपके इंसुलिन रेजिस्टेंस ठीक होगा, आपकी डायबिटीज़ रिवर्स हो जाएगी, तब आप भी जलेबी खा सकते हैं। और आप देखिए 200 ग्राम जलेबी खा के भी मेरा शुगर लेवल दो घंटे बाद मात्र 150 आया है, ठीक है। तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका शुगर लेवल कितना आता है, ये एक्सपेरिमेंट ज़रूर करिए, लेकिन 200 ग्राम मत खाइए आप लोग, ठीक है। आप लोग 50 ग्राम खा के चेक करके बताइए कि आपकी शुगर लेवल कितना बढ़ता है। अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपकी शुगर लेवल 50 ग्राम खाने के बाद भी बढ़ेगा, लेकिन अगर आप जलेबी खाना चाहते हैं तो diaafit diet को फॉलो करिए। diaafit diet फॉलो करके डायबिटीज़ को पहले रिवर्स करिए, इंसुलिन रेजिस्टेंस को ठीक करिए और फिर आप भी जलेबी कभी-कभी खा सकते हैं। खास करके आज एक स्पेशल दिन है, बसंत पंचमी का दिन है और साथ ही साथ रिपब्लिक डे भी है, तो ऐसे त्यौहार पे आप भी मीठा खा सकते हैं और आपका शुगर लेवल जो है नहीं बढ़ेगा। मैं कोई दवाई नहीं खाता हूं और जो रीडिंग आपने देखा है यह बिना किसी दवाई के है और टाइम इन रेंज में है। टाइम इन रेंज मतलब 70 से लेके 180 के बीच में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि बहुत सारे लोग जो है उनको समझ में नहीं आता है कि डायबिटीज़ को कैसे रिवर्स किया जाए, diaafit diet क्या है। तो इस वीडियो को जब आप शेयर करेंगे तो diaafit diet का कॉन्सेप्ट समझ में आएगा और जब diaafit diet को फॉलो करेंगे तो फ्यूचर में आप भी जलेबी का आनंद उठा सकते हैं। अगर वीडियो यहाँ तक देख लिया और अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर दीजिए फटाफट से, क्योंकि इतनी सारे प्रिक्स करते हैं हाथ में दर्द हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ आप लोग के लिए कर रहे हैं। तो लाइक ज़रूर कर दीजिए ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाए इस तरह के और वीडियोस बनाने के लिए। और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले अभी, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।